दोस्तों, मैं Abhay Kumar इस हफ्ते आप लोगों से Tripura में जो कम्युनल वायलेंस जो हो रहे हैं, जिस तरह से Muslims को टारगेट किया जा रहा है, इसके बारे में कुछ मैं यहाँ पे अपनी बात रखने जा रहा हूँ। क्यों ये इश्यूज़ जो हैं बहुत ही अहम है, गवर्नमेंट का इसमें क्यों रोल रहा, क्या रोल रहा। Tripura में अमूमन बहुत सालों से एक कम्युनल हारमोनी यानी हिंदू Muslim के नाम पे कभी कोई इस तरह से कोई झगड़े नहीं होते थे, लेकिन अब होने लगे हैं। और ये सिक्योरिटी यानी देश की सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये कितना सेंसिटिव है ये इशू, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में Tripura है और वो ऐसे इलाके होते हैं जहाँ पे भारत के बहुत सारे पड़ोसी मुल्कों के साथ उनके बॉर्डर भी शेयर होते हैं। तो ये सारे इशू काफ़ी अहम हैं। और इस हफ्ते मैंने इनकलाब में मैंने ये जो मजमून लिखा है इसी मौजू पे लिखा है, इसी टॉपिक पे लिखा है और ये 2 नवंबर 2021 को इनकलाब में शाया हुआ। और इसका जो टाइटल है, जिसका जो हेडलाइन है, मैंने दिया कि काश Tripura में आज Gandhi जी होते। काश Tripura में आज Gandhi जी होते। जी, जब मैं Gandhi जी कह रहा हूँ तो मेरा जो मुराद है कोई राहुल Gandhi और प्रियंका Gandhi से नहीं है, मैं Mahatma Gandhi की बात कर रहा हूँ। तो आप लोग भी ये सोच रहे होंगे कि Tripura में वायलेंस जो है, Anti-Muslim जो वायलेंस है, वो एक हफ्ता पहले हुए और Gandhi जी भारत को और इस देश को, इस दुनिया को छोड़ के 1948 में 30 जनवरी को छोड़ के चले गए, जो तकरीबन 70-80 साल हो गए। तो ये इन चीज़ों का क्या मतलब मेल है, ये भी एक अहम पॉइंट है। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि मैंने क्यों Gandhi जी को इन्वोक किया इस मेरे आर्टिकल में। सबसे पहली बात ये है कि Tripura में हुआ क्या है। आप लोग पेपर, न्यूज़पेपर देख रहे होंगे, सोशल मीडिया पे भी जो जिस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं, जिस तरह के वीडियो और पिक्चर शेयर हो रहे हैं, उसको भी आप देख रहे होंगे। तो बात ये है कि Tripura जो कि नॉर्थ ईस्ट में है, एक राज्य है जहाँ पे लेफ्ट की सरकार थी बहुत लंबे वक्त तक। फिर 2018 में वहाँ पे भगवा ताकतें वहाँ पे सत्ता में आई और साढ़े तीन साल से वो वहाँ पे पावर में हैं। वहाँ के चीफ मिनिस्टर भी हैं Tripura के, भगवा पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। वो भी अजीब-व-गरीब स्टेटमेंट देते रहते हैं कि महाभारत के ज़माने में ये हो गया था तो ये ये कामयाबी हासिल कर ली गई थी। तो कुछ ना कुछ जो कि साइंस और रीजनिंग से अगर आप देखेंगे तो कुछ अटपटा सा लगता है। उनके हाथ में कमान है Tripura की, उन्होंने कसम खाई है संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की, आइन की, कि वो हर भारतीय, हर Tripura में रहने वाले इंसान की, नागरिक की वो जानो माल की हिफाजत करें। तो हुआ कि हुआ ये कि बांग्लादेश जो कि अपना पड़ोसी मुल्क है, वहाँ पे कुछ दिनों से ऐसी खबर आ रही है कि वहाँ पे वहाँ के जो अल्पसंख्यक, जो अक़लियत, जो माइनॉरिटी हिंदू हैं, उनके ऊपर वहाँ के जो कट्टरपंथी जो लोग हैं वो उनके ऊपर हमला कर रहे हैं। जहाँ तक खबरों की बात है जो बांग्लादेश से आ रही है, तो इस हमले को मतलब जो कि वहाँ के अक़लियत, वहाँ के माइनॉरिटी अल्पसंख्यक हिंदुओं पे जो हमला हुआ, उसको लेके वहाँ पे मजम्मत हुई, उसकी बड़ी निंदा हुई और यूनिवर्सिटी के छात्र भी जो हैं उन लोगों ने भी प्रोटेस्ट निकाला और कहा कि ये बांग्लादेश में धार्मिक जो अल्पसंख्यक हैं उनके ऊपर किसी तरह का हमला नहीं होना चाहिए। पुलिस और सरकार ने भी कुछ किया वहाँ पे, वहाँ के बड़े बड़े लीडर लोगों ने भी स्टेटमेंट दिया कि ये सब चीज़ें बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मगर इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि माइनॉरिटी हिंदू के ऊपर वहाँ के जो कट्टरपंथी लोग हैं वो वक्त वक्त पे उनको अटैक करते हैं। और ये सिर्फ बांग्लादेश की बात नहीं है, ये दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में हो रहा है, अपने भारत देश में भी हो रहा है कि यहाँ पर भी माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ हमले होते हैं। तो माइनॉरिटी अक़लियत जहाँ भी हो, अगर उनके ख़िलाफ़ हमला होता है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, हमला करने वाला चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो चाहे बुद्धिस्ट हो चाहे क्रिश्चियन हो, इसकी कड़ी निंदा होनी चाहिए। तो बांग्लादेश में भी जितने भी इंसाफ पसंद लोग हैं, चाहे वो बांग्लादेश में हो चाहे बांग्लादेश से बाहर हो चाहे वो भारत में हो, उन सब लोगों ने उसका विरोध किया और विरोध कर रहे हैं।
लेकिन जो हिंदुत्व के जो कट्टरपंथी जो लोग हैं उनको इस पूरे वाक़े में कुछ दिखा। क्या दिखा? कुछ उसमें कुछ उसमें पॉलिटिकल फ़ायदा उनको दिखा। तो पॉलिटिकल फ़ायदा उनको ये दिखा कि अगर इस मुद्दे को राजनीतिक हवा दी जाए तो इससे हिंदू और मुसलमान का खेल खेलने में आसानी हो जाएगी। और एक और बात मत भूलिए कि Tripura में जो लोकल इलेक्शंस होते हैं, जिसको कहते हैं कि म्युनिसिपालिटी के जो इलेक्शंस होते हैं, उर्दू में कहते हैं बल्दियाती इंतखाबात जो हैं, वो होने वाले हैं वहाँ पे। 25 तारीख को पोलिंग है, बटन दबेगा वहाँ पे जो भी है। तो इलेक्शंस कैंपेन तो ऑलरेडी शुरू हो चुका है और आपको भी पता है कि इलेक्शंस कैंपेन हिंदुस्तान में जो फॉर्मली जो शुरू होता है उससे एक आध महीना दो महीना पहले ही इलेक्शन शुरू हो जाता है। तो वहाँ पे वहाँ के कट्टरपंथी लोगों को लगा कि बांग्लादेश का जो इशू है इसको आगे हिंदू मुसलमान का रंग देना ज़रूरी है, क्योंकि उससे उनको एक पोलराइजेशंस करने के बाद उनको फ़ायदा होगा। कट्टरपंथी लोगों ने क्या किया कि वहाँ पे रैलियाँ निकाली और रैलियाँ निकालने के बाद उन लोगों ने मतलब मुसलमान भाइयों के धर्म के बारे में, उनके बारे में ऐसी ऐसी बातें की जिसको मैं यहाँ दोहराना नहीं चाहता हूँ। बहुत सारे उनके घरों पे हमले भी हुए, उनके दुकानों पे भी हमले हुए और यहाँ तक कि इबादत गाह जहाँ पे ईश्वर की, भगवान की, अल्लाह की पूजा की जाती है, वहाँ भी उसको भी नहीं बख्शा गया, वहाँ पर भी हमला हुआ। और इंटरेस्टिंग बात ये देखिए कि जिस इलाके में मुसलमानों की ज़्यादा आबादी है उसी इलाके से भगवा कट्टरपंथी रैली निकालना निकाले या और निकालना चाहते थे। पुलिस भी कुछ हद तक उनको इजाज़त दी, कुछ हद तक इजाज़त नहीं दे रही थी। तो कुछ मामलों में शायद वो पुलिस से भी उनकी कुछ हो गई। तो आप ज़रा सोचिए कि अगर हमारे हिंदू भाई जो बांग्लादेश में रहते हैं, अगर उनके ऊपर अगर किसी तरह का हमला होता है तो हम सब लोग साथ हैं, इकट्ठे हैं, यूनाइटेड हैं, उनके हक, उनके हुकूक, उनके अधिकार के लिए बात करने के लिए, आवाज़ उठाने के लिए। हम सब भारत सरकार से भी हम अनुरोध करते हैं, अपील करते हैं कि आप इस मामले को बांग्लादेश की सरकार से ले जाइए, आप बात कीजिए, उनके हाई कमिश्नर को बुलाइए और कहिए कि साहब वहाँ पे अकलियत के ऊपर, हिंदुओं के ऊपर हमला हो रहा है, ठीक नहीं है, आप देखिए आपके शहरी हैं, आपका संविधान, आपका कानून उनको भी बराबर का हुकूक देता है।
आप रैली भी निकालिए, लेकिन बांग्लादेश में अगर मुसलमानों के ऊपर हमला हुआ तो उसके लिए Tripura के Muslim इलाकों से या मुसलमानों के खिलाफ या उनके मस्जिद और उनके जो इबादत गाह हैं, उनके घर, उनके दुकान, उनको नुकसान पहुंचा के कौन से हिंदुओं का भला हो जाएगा? ये बात मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये भगवा कट्टरपंथी लोगों को कौन से हिंदुओं का वो भला कर रहे हैं भारत के जो अल्पसंख्यक हैं, यहाँ के मुसलमानों के ऊपर हमला करके। अब आप देखिए ये बात में कितना तजाद है, कंट्राडिक्शन है कि एक तरफ तो कट्टरपंथी हिंदू बांग्लादेश के अल्पसंख्यक के अधिकारों का चैंपियन बन के उन्होंने रैली निकाली और हिंदुस्तान के जो अकलियत हैं, जो मुसलमान वहां पे आठ या नौ फीसद के करीब में Tripura में, उनके ऊपर उन्होंने हमला बोला, उनको बुरा भला कहा, उनके धर्म को का अनादर किया। ये कौन सा अकलियतों के हुकूक के वो बड़े चैंपियन बन गए? लेकिन उनको अकलियत और उनको पिछड़ों का और किसी मजलूम और किसी वंचित और किसी पीड़ित के अधिकारों का उनको बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है। इलेक्शन, चुनाव, पोलराइजेशन, हिंदू मुसलमान के मुद्दे पे लोगों को बांटो, ये उनके दिमाग में एजेंडा था। और प्रशासन को भी ये बात कहीं ना कहीं से पूरी खबर थी और उन लोगों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग थी कि तुम जाओ, तुम रैली करो, तुम थोड़ा बहुत Muslim लोगों को मुल्ला मुल्ला कहो कुछ, और हम लोग यहाँ पे तुमको प्रोटेक्शन देने के लिए तैयार हैं। तो ये बात वहां पे हुई। तो कई कई दिन तक कई कई क्षेत्रों में, कई कई शहरों में उन लोगों ने रैली निकाली और सरकार से ज़्यादा संसाधन, संसार से ज़्यादा पैसा, सरकार से ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर तंत्र किसके पास है? जब वो रैली निकाल रहे थे तो पुलिस, सीआईडी, आईबी को पूरी खबर होगी कि वो किस मकसद के साथ रैली निकाल रहे हैं। अगर उनके इरादे खराब थे तो पुलिस और प्रशासन को कार्रवाई करनी चाहिए थी, क्योंकि पुलिस और प्रशासन किसी राजनीतिक दल के वो पैसे पे नहीं वो काम करते हैं, वो भारत के लोग जो हैं, आवाम लोग के पैसे से उनको सैलरी मिलती है। पुलिस और प्रशासन किसी पार्टी का वफादार नहीं होता, बल्कि भारत के संविधान जो यहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन है उसका वफादार होता है और कॉन्स्टिट्यूशंस के मुताबिक अपनी ड्यूटी को अंजाम देने के लिए वो कसम खाता है। और कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? राइट टू लाइफ, यानी जान आप किसी का नाहक नहीं ले सकते हैं।
सब बराबर हैं, बराबरी का अधिकार, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो चाहे सिख हो, सब बराबर हैं। रूल ऑफ द लॉ, कानून की निगाह में सब कोई बराबर है, चाहे कोई चपरासी हो या कोई प्रधानमंत्री हो, कोई करोड़पति हो या कोई गरीब आदमी हो, सब बराबर हैं। तो हिंदू अल्पसंख्यक जो बांग्लादेश में रहते हैं उनके अधिकारों के लिए आवाज उठाने का ये क्या मतलब है कि आप Muslim इलाकों से रैली निकालेंगे, उनके धर्म का अनादर करेंगे, उनको बुरा भला कहेंगे, उनकी दुकानों में आग लगा देंगे, उनके घर में आग लगा देंगे, उनको खौफजदा कर देंगे, उनको डरा देंगे, और इससे कौन सा हिंदुओं का भला हो जा रहा है? और पुलिस और प्रशासन को क्यों नहीं कार्रवाई करनी चाहिए थी? उनको शुरू में अरेस्ट कर लेते हैं और रैली को आ, आगे नहीं बढ़ने देते, या जब रैली इस तरह बढ़ रही थी तो उनको उनको पुलिस प्रोटेक्शंस देते, आपको अकलियत लोगों को, मुसलमानों को पुलिस प्रोटेक्शंस देते, उनको हिरासत में ले जाते, कस्टडी में लेके जाते हैं। लेकिन पुलिस प्रशासन ऐसा कुछ भी नहीं किया। क्यों नहीं किया? मैंने पहले आपको बताया, चुनाव, वहां की सरकार परेशानी में है, बड़े बड़े वादे किए थे ढाई साल पहले, सॉरी तीन साल पहले, 2018, 19, 20, 21, तीन साढ़े तीन साल हो गए, बड़े बड़े वादे किए, सरकार में आए और कुछ किया तो नहीं। अब तो और और चीफ मिनिस्टर साहब जो वहाँ के, वो कुछ उल्टी सीधी बातें करने में उनको ज़्यादा मज़ा आता है, तर्कहीन बातें करने के लिए वो जाने जाते हैं। और फिर अब इलेक्शंस आ रहा है और उनको लगा कि अगर म्युनिसिपल इलेक्शंस में अगर परफॉर्मेंस अच्छा नहीं हुआ तो ये आने वाले जो विधानसभा है या लोकसभा है, इसमें ये कहते हैं अंग्रेजी में सेटिंग द स्टेज, यानी हवा का रुख बदल सकता है इस चुनाव। तो इनके ऊपर प्रेशर था कि भाई किसी न किसी तरह से हिंदू मुसलमान का खेल खेलो, वोटर को अपने पास लाओ, और यहाँ पे बांग्लादेश का जो इशू है, जो हिंदुओं का इशू है, उसके ऊपर तुम रैली निकालो, हम प्रोटेक्शंस देंगे। तो ये पूरा का पूरा खेल है यहाँ पे। इसलिए जब माइनॉरिटीज के ऊपर हमले हो रहे थे तो आजकल आपको पता है कुछ सोशल मीडिया है, तो सोशल मीडिया की वजह से कुछ इमेज, कुछ फोटो एक जगह से दूसरे जगह फैल जाती है, फिर लोगों ने इसको पोस्ट किया। तो देखिए कितनी अफसोस की बात है कि पुलिस और प्रशासन को तुरंत कार्रवाई करने के बजाय अपनी गलतियों को का को को एक्सेप्ट करने के के बजाय वो ये क्या कह रहे हैं कि कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स जो हैं वो फेसबुक पे और ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे गलत गलत खबरें फैला के मतलब स्टेट की इमेज खराब कर रहे हैं, ये माहौल पैदा कर रहे हैं कि मुसलमानों के ऊपर हमला है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, सब कुछ अच्छा चल रहा है। इस तरह की उन्होंने बातें कही। जब मैं ये बातें, मैंने पुलिस का जब स्टेटमेंट जब सुना तो मैं अपना सर पकड़ लिया और कहा कि ये भारत कहाँ जा रहा है।
कहाँ जा रहा है भारत? अरे पुलिस किसी पार्टी और किसी और और और, और, और एडमिनिस्ट्रेशन किसी पार्टी का एजेंट तो नहीं है, वो तो कार्ड होल्डर नहीं है। उसको कहना चाहिए साहब यहाँ गड़बड़ हो रहा है, हमने लोगों को गिरफ्तार कर लिया। अगर चीफ मिनिस्टर भी पूछते हैं तो उनको कहना चाहिए साहब यहाँ पे हिंदुत्व के लोग गड़बड़ बैठ कर रहे हैं तो उनको गिरफ्तार करना ज़रूरी था, अगर हम ये नहीं करते तो यहाँ माहौल ख़राब हो जाता, फिर आपकी सरकार की इमेज जाती, आप ही बताइए हम कैसे काम कर सकते हैं। ये पुलिस का काम होना चाहिए, लेकिन पुलिस भी दबाव में काम कर रही है और सरकार आवाम के लिए कुछ नहीं कर रही है, तो उनको चाहिए पोलराइजेशन, पोलराइजेशन, पोलराइजेशन। तो मैं जब ये चीज़ों को मैं जब देख रहा था और उसके बाद जब ये जो आर्टिकल लिखने के लिए जब मैं तैयारी कर रहा था तो मेरे दिमाग में कोई बात, कुछ कुछ बात याद आई। यहीं से Mahatma Gandhi जी की बात लिंक हो जाती है। मुझे कुछ बात याद आई। बात ये याद आई कि कुछ साल पहले मैंने इंडिया विंस फ्रीडम, जो कि मौलाना आज़ाद की किताब है, उसको मैंने पढ़ी थी। तो उसके आखिरी चैप्टर में कुछ इस तरह के मिलते जुलते कुछ वाक़यात थे। दिमाग पे मैंने जोर डाला, बातें सारी याद होने लगी। फिर मैंने एक बार किताब को भी देखा, एक बार फिर एक आखिरी चैप्टर है उस किताब में, इंडिया विंस फ्रीडम में, I think divided, India divided करके जी, उसको एक बार देखा मैंने। 240, 50, 60 जो आखिरी के जो पेजेस हैं उसी में वो, वो सारी बातें लिखी हुई हैं। तो मैंने सोचा कि ये जो कुछ भी आज हो रहा है, इस तरह की बातें पहले भी हुई थी, और जो पहले जो बातें हुई थी उसका इतना नुकसान हम झेल चुके हैं, और आज भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। और एक सोच है जिसके बारे में थोड़ा बात करना ज़रूरी है, और इसी चीज़ पे मैं पूरा करके आज का डिस्कशन मैं यहाँ पे ख़त्म कर दूंगा। बात यह है कि मुल्क यानी हिंदुस्तान, अपना प्यारा भारत, 1947 में उसका विभाजन हो गया था, तकसीम हो गया था, पार्टीशन हो गया था। और उसके बाद से पड़ोसी मुल्क से, पाकिस्तान से रिफ्यूजी लोग दिल्ली आ रहे थे, हिंदुस्तान आ रहे थे। और आप सब लोगों को पता है, कमलेश्वर जो थे हिंदी के बहुत बड़े राइटर हैं, उनकी एक किताब है कितने पाकिस्तान, मैंने पढ़ी थी 8-10 साल पहले। उन्होंने एक जुमला है, मुझे याद है, उन्होंने कहा था जहाँ जहाँ मुसलमानों का खून गिरा वो हिंदुस्तान था, और जहाँ जहाँ हिंदुओं का खून गिरा वो कुछ ऐसा ही करो वो पाकिस्तान था। कुछ ऐसा ही लाइन उन्होंने, मैंने, मुझे याद है, कुछ मतलब अपने दिमाग पर जोर दे के मैं याद कर पा रहा हूँ। तो हुआ क्या कि पार्टीशन के दौरान, भारत विभाजन के दौरान हिंदू सिखों को पाकिस्तान में ज़्यादातर मारा गया और मुसलमानों को हिंदुस्तान में मारा गया। इतने लोग मरे कि जिसका कोई हिसाब नहीं है, बेशुमार लोगों को मारा गया। इंसानियत जो थी कहीं नहीं दिखी, दरिंदगी लोगों के दिमाग पे सवार हो चुका था। जो पड़ोसी एक दूसरे के साथ सैकड़ों सालों से प्यार से रह रहे थे, वो एक दूसरों के खून के प्यासे बन गए। असमतदरी की गई। जिन लड़कियों को, जिन बेटियों को बहन और बेटी कह के पुकारा गया, पता नहीं वो पार्टीशन के समय में कौन सा ऐसा भूत सवार हो गया लोगों के ऊपर में कि लोग उसको उसको एक जानवर की तरह उस लड़की की, उस औरत का लोग मांस नोच के खाने लगे। और ये हर जगह हुआ, मुसलमान भी मरे, हिंदू भी मरे, सिख भी मरे। इसमें कोई ऐसा नहीं कि किसी एक कम्युनिटीज़ के लोग मरे हैं और बाकी लोग नहीं मरे, नहीं, ऐसा नहीं है। सब लोग उसमें पीड़ित हुए हैं, कम या ज़्यादा, कम या ज़्यादा, किसी इलाके में कम, किसी इलाके में ज़्यादा। तो हुआ क्या कि पाकिस्तान से हिंदू लोग प्रताड़ित होकर यहाँ आ रहे थे या सिख लोग आ रहे थे यहाँ पे। तो उस पूरे माहौल में जो भारत में जो कट्टरपंथी जो लोग थे, हिंदू कट्टरपंथी लोग थे, भगवा कट्टरपंथी लोग थे, उनकी उतनी जगह नहीं थी राजनीति में, लेकिन उन्होंने उस गुस्से को गलत डायरेक्शंस में मोड़ने के लिए वो लोग सरगर्म हो गए थे। और एक बात और मुझे बहुत ही आ, लगती है, आ, मतलब बड़ी लगती है कि पाकिस्तान से बहुत सारे लोग जो दंगा को देख के आए हिंदुस्तान में, जिनके घर वाले, जिनके आसपास पड़ोसी दोस्त उस दंगे में मारे गए, वैसे लोग जब हिंदुस्तान में आए तो पूरी जिंदगी उन्होंने सेकुलर क्रेडेंशियल के साथ उन्होंने काम किया है, लिखा है, उसी सोच के साथ काम किया। कितने बड़े लोग थे वो लोग। फिल्म इंडस्ट्री को देख लीजिए, हमारी फिल्म इंडस्ट्री की, फिल्म इंडस्ट्री का बेस जो था बॉम्बे में, जो कि धीरे धीरे हुआ आज़ादी के वक्त या आज़ादी के बाद से जो उसका बेस बॉम्बे में हुआ। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो ये सारा बेस जो पड़ोसी मुल्क में था उसका बेस। और हमारे बहुत सारे जो कलाकार हैं, चाहे दिलीप साहब को ले लीजिए या और बाकी लोगों को ले लीजिए, राज कपूर को ले लीजिए, इन सारे लोगों का जो रिश्ता है वो आज के पाकिस्तान में उनके बाप दादा वहाँ पे पैदा हुए थे। तो ऐसे लोग जिन्होंने दंगे को देखा, माइग्रेट करके इधर आए या इधर ही रह गए, उन लोगों ने हमेशा सेकुलर पॉलिटिक्स की। लेकिन जो हिंदुत्व के कट्टरपंथी जो लोग थे उनको था, अंग्रेजी में कहा होता है फिशिंग इन ट्रबल्ड वाटर, मतलब मौके का फायदा उठाना। वहां लोगों को इन्होंने भड़काना शुरू कर दिया। हुआ क्या कि फिर उस जमाने में उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस के ज़माने में मुसलमानों के इलाके में, खासकर दिल्ली में हमले शुरू हो गए। उनके घर पे हमले हुए, उनके मस्जिदों पे हमले हुए। ये बात Gandhi जी को पता चली और Gandhi जी बहुत परेशान हुए। फिर उन्होंने सरदार पटेल को बुलाया। और ये सब सारी बातें मुझे कोई Gandhi जी सपने में आके नहीं बताए हैं, ये इंडिया विंस फ्रीडम में ये बातें लिखी हुई हमने आपको बता भी दिया। 240 से 50-60 के बीच में अगर आप पढ़ेंगे आखिरी के चैप्टर इंडिया डिवाइडेड, उसमें आपको मिल जाएगा, आखिरी के ही चैप्टर है जी।
तो उसमें Gandhi जी ने पटेल को बुलाया और कहा, पटेल, और पटेल बहुत करीबी हैं Gandhi जी के, दोनों गुजरात से हैं, किसान आंदोलन से पटेल बहुत एक्टिव हैं, लेकिन Gandhi जी पटेल से, पटेल जो कर रहे थे उससे बहुत ही खुश नहीं थे। और एक याद रखने की बात है कि पटेल उस समय होम मेंबर थे, अब यानी लॉ एंड ऑर्डर की जो जिम्मेदारी दिल्ली की थी उन्हीं की थी। आज हम होम मिनिस्टर कहते हैं ना, उस जमाने में होम मेंबर कहते थे, तो सुरक्षा की जिम्मेदारी उनकी थी, एक तरह से वही वही थे, पुलिस की जिम्मेदारी उनकी थी। बापू ने बुलाया सरदार पटेल को, कहा क्या हो रहा है साहब, कत्लो गारत हो रहा है दिल्ली के अंदर में, कुछ बताइए। सरदार पटेल ने कहा नहीं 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 बापू, आपको गलत बात, आप, आप बातें जो आप तक पहुंची है कि ये कत्लो गारत मच रहा है, ये बढ़ा चढ़ा के आपको पेश किया जा रहा है। बापू को यकीन नहीं हुआ और बापू सरदार पटेल की बात से बहुत कन्विंस नहीं हुए। फिर सरदार पटेल कहते हैं कि मुसलमानों को शिकायत करने का कोई हक नहीं है। ये बात पटेल को बहुत ही बुरी, मौलाना आज़ाद को बहुत बुरी लगी कि ये किस मेंटालिटी के साथ पटेल साहब कह रहे हैं कि मुसलमानों को शिकायत करने का कोई हक नहीं है। इसका मतलब ये है कि पार्टीशन के लिए मुसलमान जिम्मेदार हैं। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में जो कुछ भी हिंदुओं और सिखों के खिलाफ हो रहा है उसके लिए मुसलमान हिंदुस्तान के जिम्मेदार हैं। ये कैसी सोच है, आप बताइए। आज हिंदुस्तान में जो मुसलमानों के ऊपर हमले होते हैं और हिंदुस्तान में हिंदू दुबई में हैं, हिंदुस्तान में हिंदू जो लोग हैं वो यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, कोई अंग्रेज़ अगर उनको पकड़े और कहे कि तुम जिम्मेदार हो क्रिश्चियन और आ, आ, मुसलमानों के ऊपर हमला होने के लिए दिल्ली में या या बिहार में या यूपी में या बंगाल में या फिर आपको मध्य प्रदेश में, तो कैसा लगेगा? जिस तरह से यूरोप में, अमेरिका में रहने वाला हिंदू मुसलमानों के ऊपर हुए हिंदुस्तान में हमले के लिए जिम्मेदार नहीं है, उसी तरह Muslim बहुसंख्यक, Muslim अक्सरियत, Muslim मेजॉरिटी वाली कंट्री में अगर किसी गैर Muslim पे हमला होता है तो यहाँ हिंदुस्तान के मुसलमान कैसे उसके लिए जिम्मेदार हैं? आप बताइए, जब लड़ाई भारत की किसी दूसरे मुल्क से हुई थी या होगी तो हिंदुस्तानी मुसलमान किसके साथ करेगा लड़ाई, जरा बताइए? भारत के साथ करेगा और करता है, और उन्होंने जान गंवाई है। अब्दुल बीर हमीद कौन थे जिन्होंने पाकिस्तान से लड़ते हुए अपनी जान गंवाई? करगिल में कितने मुसलमानों ने अपनी जान गंवाई? जब क्रिकेट का मैच होता है तो अजहरुद्दीन किसके लिए बैटिंग करते हैं, सामी किसके लिए बॉलिंग करते हैं, जहीर खान किसके लिए विकेट लेते हैं?
कोई राइटर है, जब उसको कोई अवार्ड मिलता है तो उसको भारतीय राइटर, हिंदुस्तानी राइटर के तौर पर उसको तस्लीम किया जाता है। दिलीप कुमार का नाम पूरी दुनिया में तो उनको हिंदुस्तानी की वजह से जाना जाता है। तो हिंदुस्तान के मुसलमान जो हैं वो हिंदुस्तान के हैं, उनका क्या संबंध है, उनका क्या ताल्लुक है बांग्लादेश के मुसलमानों से या पाकिस्तान के मुसलमानों के या इंग्लैंड के मुसलमानों से या फिर अमेरिका के मुसलमानों से? अजीब कहानी है, उससे उनको जोड़ना मुझे समझ में नहीं आता है, ये कौन सी सियासत है। उसी तरह से जो हिंदू भारत छोड़ के दूसरे मुल्कों में जाके बसे, उन वो अब अपने देश के प्रति वफादार हैं, उनको भारत से, भारत क्या करता है उससे उन, उनको उनको क्या मतलब है। तो ये सोच लेना कि पाकिस्तान में जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए हिंदुस्तानी मुसलमान जिम्मेदार है, या बांग्लादेश में कुछ भी हो रहा है उसके लिए हिंदुस्तानी मुसलमान जिम्मेदार है, तो तो अगर इस लॉजिक को आगे बढ़ाया जाए तो हिंदुस्तान में जो कुछ भी बुरा हो रहा है उसके लिए अमेरिका में रहने वाला, कनाडा में रहने वाला, दुबई में रहने वाला हिंदू जिम्मेदार है। वहां की सरकार उनके ऊपर हमला करे, वहां के लोग उनको जाके गिरेबान में पकड़े, उनकी गलियों में हिंदू की गलियों से निकले और कहें कि भाई तुम जिम्मेदार हो इसके ऊपर, तो कैसा लगेगा? तो मौलाना आज़ाद को भी बहुत बुरा लगा कि ये कैसे कहें कि शिकायत नहीं कर सकते। अरे भाई, जानो माल की हिफाजत करना रियासत का सबसे पहला फर्ज है, इससे दुनिया का कोई भी स्टेट इनकार नहीं कर सकता है कि नहीं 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 हम तो जानो माल नहीं बचाएंगे, हम नहीं बचाएंगे। अरे भाई, जब स्टेट तुम हो किस काम के जब तुम लोगों की जान नहीं बचा सकते हो। बापू को यह बात समझ में आ गई कि कुछ पटेल साहब के दिमाग में कुछ चल रहा है। बापू ने इस बात का लिहाज नहीं किया कि सरकार किसकी है, सरकार तो हिंदुस्तानियों की थी, सरकार तो कांग्रेस की थी। लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी किसकी किसकी है? पटेल की है, जो उनके चेले हैं। Gandhi जी ने इस बात का कोई भी फिक्र नहीं किया। Gandhi जी बुजुर्ग हो चुके थे, उनकी उम्र बहुत हो चुकी थी, सेहत भी वो अपने बेस्ट सेहत में नहीं थे, सबसे अच्छे तंदुरुस्ती में नहीं थे, जवानी का भी दौर उनका नहीं था, कमज़ोर भी हो गए थे। इसके बावजूद भी उन्होंने 12 जनवरी 1948 को भूख हड़ताल पे उन्होंने बैठा, लोगों ने मनाया, उन्होंने नहीं माना माना और उन्होंने लोगों से अपील की, हिंदुओं से भी अपील की, सिखों से अपील की कि आप वचन दीजिए, आप वादा कीजिए, आप अहद कीजिए कि आप मुसलमानों के साथ भाई की तरह रहेंगे। बापू भूख हड़ताल पर बैठे। कुछ दिनों के बाद बापू के जो उनके उनका जो करिश्मा था उसका असर हुआ, कुछ हालात बेहतर हुए। तो जब मैं बापू की इस बात को याद कर रहा था कि जो इंसान बुजुर्ग हो चुका है, वो इंसान लोगों की जान और माल के ऊपर जब हमला होता है तो भूख हड़ताल पर बैठ जाता है। वो इस बात का लिहाज नहीं करता है कि सरकार उनकी है कि किनकी है। वो इस बात का भी लिहाज नहीं करता है कि जो होम मिनिस्टर हैं या होम मेंबर हैं वो उनके ही चेले हैं, वो उनके ही दोस्त हैं। वो अपना फर्ज निभाने के लिए भूख हड़ताल पर बैठते हैं। और आज की क्या सरकार हो गई है, कसम वो लोग संविधान की खाते हैं, लेकिन जब जान माल बचाने की बात आती है तो कहते हैं र्यूमर है या अफवाह फैलाया गया है। कैसे अफवाह फैलाया गया है? कोई अपने घर से अपने अपने हाथ से अपने घर में आग लगा लेगा, कोई अपने को खुद मार लेगा, कोई खुद अपनी इबादत गाहों में आग लगा देगा और सरकार को बदनाम करेगा। ऐसा कोई कर सकता है? अगर करता भी है तो आप उसको जेल में डालिए, लेकिन किसी भी बेगुनाह का खून नहीं बहाना चाहिए। ये सरकार नहीं कर रही है। लेकिन बापू ने बूढ़े होने के बावजूद भी, कमजोर होने के बावजूद भी उन्होंने अपना फर्ज निभाया। हिंदू कट्टरपंथियों को यह बात अच्छी नहीं लगी, क्योंकि वो चाहते थे कि हिंदू मुसलमान का खेल बढ़े, वो आग और बढ़े। जो चीज़ें हम आज देख रहे हैं वो चाहते थे कि वो चीज़ 1950 या 60 में ही हो जाए, जो उनका एक्सपेरिमेंट था लोगों को हिंदू मुसलमान के ऊपर बांटने का। फिर उन्होंने प्रोपेगेंडा फैलाना शुरू कर दिया कि Gandhi जी तो मुसलमानों के बहुत बड़े हितैषी हैं, वो Muslim नवाज हैं और हिंदुओं के मुखालिफ हैं। फिर क्या था, उनमें से एक जुनूनी को एक दिन लगा कि अब Gandhi जी को रहने का कोई हक नहीं है, क्योंकि वो तो हिंदू के विरोधी हैं और मुसलमानों के तो ये भक्त हैं। पिस्तौल ली और पिस्तौल लेके Gandhi जी को मार डाला। तो अफवाह फैलाना, नफरत फैलाना बहुत ही खतरनाक है। सरकार की जिम्मेदारी है कि अफवाह नफरत फैलाने वाले को रोके, क्योंकि ये इस तरह का बारूद है कि कब फट जाए कोई नहीं जानता है। जो अफवाह फैला रहे थे उन्होंने भले ही Gandhi जी को फिजिकली जाके गोली नहीं मारी, लेकिन उन्होंने गोली मारने वाले को तैयार किया। तो यही बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि आज Gandhi जी Tripura में होते, जो कि मैंने इसका टाइटल भी दिया था, काश आज Gandhi जी होते, काश Tripura में आज Gandhi जी होते तो भूख हड़ताल पर बैठते। उनकी भी सरकार होती तो इसके वो लिहाज नहीं करते, क्योंकि इंसान का जान, इंसान की जान बचाना रियासत का सबसे पहला फर्ज है, वो करते उसके लिए। लेकिन आज क्या हो रहा है, खेल चल रहा है, हिंदू मुसलमान, हिंदू मुसलमान। अरे हिंदुस्तान का मुसलमान हिंदुस्तान को अपना वतन मानता है, यहाँ के लिए वो मरता है, यहाँ के लिए जीता है, उसके सारे ख्वाब हिंदुस्तानी हैं। लेकिन आप दिन रात उसको कहते हैं कि तुम्हारे ख्वाब, तुम्हारा मुक़द्दस सरजमी, तुम्हारे तुम्हारे आइडियल देश से बाहर हैं। तो कौन उनको भड़का रहा है?
कट्टरपंथी लोग भड़का रहे हैं। जो बात उनके दिलो दिमाग में है नहीं, वो दिलो दिमाग में डालने का काम ये हिंदू कट्टरपंथी लोग कर रहे हैं। अगर मैं मुसलमान हूं और अगर मैं बिहार में पैदा हुआ हूं तो मेरे लिए मेरे लिए जन्नत बिहार ही है, मेरे लिए जन्नत इंडिया है। लेकिन कौन दिन रात उस मुसलमान को कह रहा है कि नहीं, तुम्हारे लिए तुम्हारा जन्नत बिहार या इंडिया नहीं है, तुम्हारे लिए तुम्हारा जन्नत भारत से बाहर कोई और मुल्क है। जो बात उन मुसलमानों के दिमाग में नहीं है वो बात ये लोग दिन भर मुसलमानों के दिमाग में डाल रहे हैं, वो बात ये लोग हिंदुओं के दिमाग में डाल रहे हैं। और सिर्फ एक ही मकसद है हिंदू कट्टरपंथी का, किसी तरह से सत्ता में बने रहें। लेकिन हजारों सरकारें आईं, करोड़ों राजा महाराजा आए, बादशाह आए, चले गए, उनका कोई नामो निशान लेने वाला नहीं है। लेकिन देश को कमजोर करने वाले करने के लिए सत्ता का इस्तेमाल करने से बुरी चीज कुछ नहीं हो सकती है। तो जो लोग पावर के लिए देश को कमजोर कर रहे हैं, हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, ये लोकतंत्र के लिए, डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही खतरनाक है। और मैंने सोचा कि इस पर एक छोटी सी मैं गुफ्तगू कर दूं। इसलिए मेरा मकसद यही है कि दोस्तों, चुनाव जीतना नहीं जीतना, इलेक्शंस में जीतना हारना, सरकार बनाना, ये देश के सामने बहुत ही छोटी चीज है। मतलब पहाड़ और राई है, समझ लीजिए। जो देश, जो समाज है, उसका हित पहाड़ है और व्यक्ति का हित, किसी पार्टी का हित एक राई के बराबर है। अगर आपने राई के लिए पहाड़ को नुकसान पहुंचाया आपने, तो आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि न सिर्फ हमारे मुसलमान भाई बल्कि उससे ज़्यादा हिंदू भाई इस बात को एहसास करें, इस बात को समझें कि नफरत की राजनीति नहीं होनी चाहिए। कोई भी इंसान अगर आपके पास आए, आपसे वोट मांगे, तो पहला सवाल आप पूछिए, पेट्रोल की कीमत क्या है, डीजल की कीमत क्या है, रेलवे में कितनी नौकरियां निकल रही है, सरसों का तेल क्यों बढ़ गया, हेल्थ की फैसिलिटीज़ क्यों नहीं है, बिहार में कोई मरीज़ अगर बीमार हो जाता है तो उसे ज़बरदस्ती क्यों एम्स में लाना पड़ता है और एम्स में वो धक्के खाता है, उसके लिए अस्पताल उसके ज़िले में क्यों नहीं हो सकते हैं, नौकरी बेरोजगार को क्यों नहीं लग सकती है, क्यों प्राइवेट अस्पतालों में और कॉलेजेस में आप अपने बच्चे को जब लेके जाते हैं तो आपको धक्के खाने पड़ते हैं, आपसे लाखों रुपया मांगा जाता है और जब आप रुपया नहीं देते हैं तो आपको वहाँ से धक्के मार के बाहर निकाल दिया जाता है। आपके जो करीबी जो दोस्त होते हैं, जो आपके माता पिता भाई बहन होते हैं, उनको इलाज से पहले मोटी रकम मांगी जाती है। ये सब सवाल आप लेके पूछिए, हिंदू और मुसलमान का सवाल मत पूछिए आप लोग।
और Muslim भाइयों से भी मेरा अपील, मेरी अपील है कि आप जो लोग भी मुसलमान के नाम पे आपको इकट्ठा करना चाहते हैं वो लोग भी आपके हितैषी नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे हिंदुओं के नाम पे वोट करना उतना ही ख़तरनाक है, उतना ही ख़राब है जितना मुसलमान के नाम पे सियासत करना। हम सब लोगों को वंचितों के बीच में, जो डिप्राइव्ड है, जो मार्जिनलाइज हैं, उनके बीच में यूनिटी बनाने की ज़रूरत है। वो किसान होंगे, वो वो आपको मजदूर होंगे, वो दलित होंगे, वो पिछड़ा होंगे। आज जब हम मैं दलित की बात, जब मैं आदिवासी की बात, मैं जब पिछड़ा की बात करता हूँ तो वो हिंदू नहीं होते हैं, वो मुसलमान नहीं होते हैं। पिछड़ा चाहे हिंदू समाज का हो, चाहे मुसलमान समाज का हो, चाहे ईसाई समाज का हो, वो पिछड़ा है, पिछड़ा पहले है। कोई अगर दलित है तो चाहे वो Muslim कम्युनिटीज़ का हो, चाहे वो हिंदू का हो, वो दलित पहले है। इसलिए हम सब लोगों को धार्मिक मामले को अपने घर तक छोड़ देना चाहिए और हम लोगों को अपनी लड़ाई, अपने हुकूक के लिए एक साथ आना चाहिए, क्योंकि पार्टियां जो हैं वो हमें लड़ाना चा, चाहती हैं, लेकिन अगर हम नहीं लड़ेंगे तो वो कभी कामयाब नहीं होंगे। आपको ये मेरा जो डिस्कशन, ये मेरी गुफ्तगू आपको कैसी लगी, इसको आप मुझे बताइएगा कमेंट करके, और आपको अच्छा लगे तो इसे और लोगों तक पहुंचाइए। Thank you very much.